Hey what's up people, my name is Siddharth, welcome back to channel again. उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और आज का वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है। देखो, कल के वीडियो में मैंने आपको Top 5 Best SUV car के बारे में जानकारी दी थी जो कि 10 लाख रुपए के अंदर आती है, और उसी वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि इसका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा। तो यहाँ पर ये इसका सेकंड पार्ट है। तो इस वीडियो के अंदर मैं उन 5 SUV कार के बारे में डिटेल में बात करूंगा जो कि 10 लाख के अंदर आती है और जो पेंडिंग थी। जो फिफ्थ नंबर की कार आती है जो कि आप 10 लाख के अंदर कंसिडर कर सकते हैं वो है होंडा की WR-V। हालांकि इस कार का जो एक्सटीरियर लुक है ये अच्छा खासा है, इसके इंटीरियर में काफ़ी कमाल के फीचर्स ऑफर करे गए हैं। अगर मैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो होंडा WR-V के अंदर आपको एक पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन देखने को मिल जाएगा। कंपनी ने इसके अंदर 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन दिया हुआ है। इसके अलावा 1.5 लीटर 4 सिलेंडर डीजल इंजन भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। होंडा WR-V लगभग 17 के एम पी एल से लेकर 24 के एम पी एल का माइलेज दे देती है। तो इसका जो डीजल वेरिएंट है वो लगभग आपको 24 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देने वाला है। तो यहाँ पर अगर आपको 10 लाख के अंदर अच्छे माइलेज वाली SUV car लेनी है तो यहाँ पर होंडा WR-V का डीजल वेरिएंट आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है। इसके बेस मॉडल की कीमत इंडियन मार्केट में शुरू होती है 8.76 लाख रुपीस से। टॉप मॉडल लगभग 11.79 लाख रुपीस तक चला जाता है। वही जो फोर्थ पोजीशन पर कार आती है जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं अंडर 10 लाख, वो है टोयोटा की Urban Cruiser. Toyota Urban Cruiser Maruti Suzuki Vitara Brezza का रिबैज वर्जन है जिसको टोयोटा ने पिछले साल ही इंडियन मार्केट में लॉन्च किया था। हालांकि इसका एक्सटीरियर डिजाइन काफी हद तक आपको ब्रेजा से मिलता जुलता देखने को मिल जाएगा। कुछ चेंजेस करे गए हैं एक्सटीरियर में और इंटीरियर में। हालांकि कंपनी ने इसके अंदर सेम इंजन स्पेसिफिकेशन का इस्तेमाल किया हुआ है, जैसे कि इसके अंदर आपको 1.5 लीटर 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाएगा और टोयोटा अर्बन क्रूजर लगभग 17 के एम पी एल से लेकर 19 के एम पी एल का माइलेज दे देती है। इसकी कीमत इंडियन मार्केट में शुरू होती है 8.72 लाख रुपीस से बेस मॉडल की एक शोरूम प्राइस। इसका टॉप मॉडल 11.40 लाख रुपीस तक चला जाता है। अगर आपको मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा को कंसिडर नहीं करना है, आपको टोयोटा की कार के साथ जाना है, तो यहाँ पर आपके लिए टोयोटा अर्बन क्रूजर एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकती है। वही जो थर्ड नंबर की SUV कार आती है जिसको आप कंसिडर कर सकते हैं वो है निसान की मैग्नाइट। इसके अंदर भी काफ़ी कमाल के फीचर्स ऑफर करे गए हैं और निसान मैग्नाइट का जो एक्सटीरियर लुक है ये काफ़ी हद तक ज़बरदस्त है। इसके इंटीरियर में बहुत सारे बढ़िया फीचर्स ऑफर करे गए हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, निसान कंपनी का जो सेल्स रिपोर्ट है वो काफ़ी हद तक इंप्रूव हुआ है निसान मैग्नाइट के लॉन्च होने के बाद। मतलब इस कार को इंडियन मार्केट में अभी फिलहाल के लिए बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। अगर इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो निसान मैग्नाइट के अंदर दो पेट्रोल इंजन ऑप्शंस दिए जाते हैं। 1.0 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन इसके अंदर दिया जाता है। इसके अलावा 1.0 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन भी इस कार के अंदर दिया हुआ है। अगर मैं माइलेज की बात करूँ तो निसान मैग्नाइट लगभग 18 के एम पी एल से लेकर 20 के एम पी एल का माइलेज दे देती है आराम से और इसके बेस मॉडल की कीमत 5.71 लाख रुपीस से शुरू होती है। इसका टॉप मॉडल लगभग 10.15 लाख रुपीस तक चला जाता है।
तो यहाँ पर निसान मैग्नेट के हर एक वेरिएंट के अंदर आपको बहुत सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस भी देखने को मिल जाएंगे और बहुत सारे बढ़िया फीचर्स भी इस कार के अंदर ऑफर करे गए हैं। तो यहाँ पर इसलिए इस कार को मैंने थर्ड पोजीशन पर रखा है। इस कार को भी आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आपको 10 लाख के अंदर एक अच्छी कार लेनी है। वही जो सेकंड पोजीशन पर कार आती है जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं वो है रेनॉल्ट की काइगर। इस कार का एक्स्ट्रा लुक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हालांकि इसका जो रोड प्रेजेंस है ये भी काफ़ी हद तक कमाल का है। कंपनी ने इसके अंदर दो पेट्रोल इंजन दिए हुए हैं, यानी जिस तरह से मैग्नेट के अंदर अपने इंजन स्पेसिफिकेशंस दिखा है, same engine specification Renault Kiger के अंदर भी दिया हुआ है। इसका माइलेज है लगभग 18 के एम से लेकर 21 के एम का और रेनॉल्ट काइगर की कीमत इंडियन मार्केट में शुरू होती है 5.64 लाख रुपीस से और इसका टॉप मॉडल 10.09 लाख रुपीस तक चला जाता है। तो यहाँ पर 10 लाख के अंदर रेनॉल्ट काइगर भी आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है। इस कार के अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स ऑफर करे गए हैं। वही जो नंबर वन पोजीशन पर कार आती है वो है हुंडई की वेन्यू और किया की सोनेट। हालांकि दोनों ही कारों को सेम प्लेटफॉर्म पर बिल्ड किया गया है। यहाँ पर दोनों ही कारों का जो एक्सटीरियर है वो थोड़ा सा अलग है। इसके अलावा इंटीरियर में आपको लगभग सेम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इंटीरियर का डिजाइन लेआउट थोड़ा सा चेंज है। अगर मैं इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो किया सोनेट और हुंडई वेन्यू दोनों ही कारों के अंदर आपको दो पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं माइलेज की बात करूँ तो यहाँ पर वेन्यू लगभग 17 के एम से लेकर 23 के एम का माइलेज दे देती है और किया की सोनेट लगभग 18 के एम से लेकर 24 के एम का माइलेज दे देती है। अगर मैं कीमत की बात करूँ तो हुंडई वेन्यू की कीमत इंडियन मार्केट में शुरू होती है 6.99 लाख रुपीस से, यानी लगभग वेन्यू की कीमत 7 लाख रुपए से शुरू होती है बेस मॉडल की एक्स शोरूम प्राइस, और वेन्यू का टॉप मॉडल लगभग 11.85 लाख रुपीस तक चला जाता है। इसके अलावा किया सोनेट की बेस मॉडल की कीमत इंडियन मार्केट में शुरू होती है 6.89 लाख रुपीस से और ये 10,000 कम है as compare to Hyundai Venue. इसके अलावा सोनेट का टॉप मॉडल लगभग 13.55 लाख रुपीस तक चला जाता है। तो यहाँ पर दोनों ही कारों के प्राइसेस आपके सामने हैं और दोनों ही कारों को मैंने फर्स्ट पोजीशन पर इसीलिए रखा क्योंकि दोनों ही कारों के अंदर आपको काफ़ी कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। हालांकि रोड प्रेजेंस यहाँ पर किया सोनेट का थोड़ा सा अच्छा है। यहाँ पर कुछ लोगों को किया सोनेट का फ्रंट फीचर और साइड प्रोफाइल अच्छा लग सकता है, कुछ लोगों को हुंडई वेन्यू का एक्सटीरियर लुक अच्छा लग सकता है। तो यहाँ पर ये छह कारें थी अंडर 10 लाख, इनके अंदर भी काफ़ी कमाल के फीचर्स ऑफर करे गए हैं। अगर आपको इन कारों में से किसी एक कार को चुनना है तो आप किस कार के साथ जाओगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। पर्सनली मैं चूज़ करूंगा टोयोटा की अर्बन क्रूजर या फिर किया की सोनेट। तो ये वीडियो अपने सभी दोस्तों के साथ और परिवार वालों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी पता चले कि 10 लाख के अंदर कौन कौन सी बढ़िया कारें आती है। तो ये पार्ट टू वीडियो था, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार कर दो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑन। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, ride safe, wear helmet, wear seat belt. Thank you so much.